Hello guys, welcome to our YouTube channel. आपके अपने channel ANP information world आपका स्वागत करता है दोस्तों आपके इस चैनल पे। दोस्तों तो आज हम एक नए नोटिफिकेशन के साथ आपके सामने आए हैं दोस्तों। जी हाँ, इंडियन रेलवे आरआरबी के थ्रू एक जॉब वैकेंसीज की रिलेटेड एक जानकारी आपके सामने लेकर आए हैं दोस्तों। तो जॉब रिलेटेड क्या है, तो इसके लिए मैं आपको सभी को बोलूँगा जो लोग नए हैं वो लोग हमारे वीडियो को अच्छे से देखें और जो लोग नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जितनी भी नोटिफिकेशन आए आपको बेल आइकन के मदद से आपको मिल जाए। तो दोस्तों बिना किसी बकवास के हम चलते हैं अपने काम पे। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो वैकेंसी है ये रेलवे टेक्नीशियंस की वैकेंसीज़ है और इसे आरआरबी आरआरबी वेबसाइट पे आप इसे देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या-क्या है रेलवे टेक्नीशियन की, देखिए दोस्तों इसमें एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि पहली बार रेलवे ने ग्रेड वन के लिए डायरेक्ट यानी कि सिग्नल, सिग्नल यानी कि ग्रेड वन के सिग्नल के लिए पहली बार डायरेक्ट ही ग्रेड वन के लिए अपॉइंटमेंट निकाली है दोस्तों। उसके बाद टेक्निकल ग्रेड थ्री के लिए अपॉइंटमेंट है। तो टेक्निकल ग्रेड थ्री बेसिकली हमेशा आती रहती है, लेकिन ग्रेड वन सिग्नल पहली बार दोस्तों इस बार आई है, तो उसके बारे में हम और चर्चा करेंगे दोस्तों और इसके बारे में शॉर्ट डिटेल्स हम इसके बारे में आपको बताना चाहेंगे। तो दोस्तों पहला चीज़ है क्या कि जो technician, technician ग्रेड वन है, है ना, उसकी जो पोस्ट है, टोटल पोस्ट है एक हज़ार बिरानवे पोस्ट है और उसके लिए आपको bachelor degree of science in physics चाहिए और इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इंस्ट्रूमेंटेशन और BSc in combination of any, any sub stream of physics, electronics, computer science, IT, instrumentation और या तो आपके पास बी, बीटेक और three year engineering diploma polytechnic होना चाहिए। तो दोस्तों ग्रेड वन यानी कि जो ग्रेड वन के लिए जो है वो भी सिग्नल, सिग्नल में ग्रेड वन के लिए जो पोस्ट निकली वो एक हज़ार बिरानवे है और आपको बीएससी चाहिए, बीएससी चाहिए या फिर बीटेक की डिग्री चाहिए या फिर आपके पास डिप्लोमा की डिग्री चाहिए दोस्तों। तो ये चीज़ आपके पास है तो आप यहाँ पे ग्रेड वन को आप आसानी से भर सकते हैं दोस्तों। अब मैं बात करूँगा कि ग्रेड थ्री की। ग्रेड थ्री की दोस्तों जो पोस्ट है वो आठ हज़ार बानवे बावन है और मैं बता दूं कि जो for S N T, S N T मतलब सिग्नल और टेलीकॉम के लिए जो ट्रेड है उसके लिए ten plus two with physics और मैथ चाहिए आपको और क्लास टेंथ आपकी पास होनी चाहिए और I T I certificate आपके पास होना चाहिए, तो आप एस एन टी की पोस्ट को फिल कर सकते हैं। और मैं बता दूं कि जो अदर ट्रेड है, एस एन टी के बाद जो अदर ट्रेड है उसके लिए बस आपको टेंथ के साथ I T I की ज़रूरत है। और दोस्तों और भी इसमें कुछ अगर डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें ताकि हम उस डाउट को सॉल्व कर सकें। और इसकी जो टोटल पोस्ट है दोस्तों वो 9144 है। और इसकी जो एज लिमिट है, एज लिमिट है वो 1/7/2024 तक देखनी है आपको अपनी एज। और जो मिनिमम एज है, मिनिमम एज दोस्तों किसी भी जॉब को लेने के लिए मिनिमम एज 18 साल ही रहता है किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में। और जो यह मैक्सिमम एज, मैक्सिमम एज की बात जब मैं करूँगा तो यहाँ पे 33 years for technician grade 3, जो टेक्नीशियन ग्रेड 3 के लिए जो है वो 33 ईयर्स है। और जो ग्रेड 1 टेक्नीशियन ग्रेड 1 जो सिग्नल की है वो 36 ईयर्स होगी। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ ग्रेड 3 के लिए 33 साल है और ग्रेड 1 के लिए आपकी 36 साल आपकी मैक्सिमम एज है। एज के लिए आप आरआरबी वेबसाइट के नोटिफिकेशन को ज़रूर देखें। और डेट्स की मैं अगर बात करूँ तो एप्लीकेशन बिगिन जो होगा वो 9 मार्च से बिगिन हो जाएगा और इसकी जो आखिरी तारीख रहेगी वो 8 अप्रैल तक रहेगी। और जो इसकी आप इसका एग्ज़ाम पे एग्ज़ाम पे लेवल फ़ी आप 8 अप्रैल तक ही भर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपका बीच में फॉर्म गलत हो जाता है तो आप करेक्शन भी कर सकते हैं। रेलवे ने करेक्शन का भी डेट डाल रखा है, वो 9 अप्रैल से 18 अप्रैल के बीच में कर सकते हैं। दोस्तों कोशिश करें कि आप अपना फॉर्म को गलत ना करें, आपको मॉडिफाई करने की ज़रूरत ना पड़े। तो दोस्तों और इसकी एप्लीकेशन फ़ी की मैं अगर बात करूं तो जो लोग जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं उनके लिए 500 है और एससी, एसटी और जो फिजिकल हैंडीकैप है उनके लिए 250 रुपये है। और जो ऑल कैटेगरी फीमेल यानी कि जितनी भी फीमेल कैटेगरी उनके लिए 250 रुपये है। और अगर मैं बात करूं कि रिफ़ंड की, तो रिफ़ंड में क्या है कि after appear the stage 1 exam, यानी कि यहाँ पे सीधा सा लिख दिया है कि जो स्टेज 1 एग्ज़ाम में अपेयर होंगे उनको ही उनको ही आप उनको ही मतलब रिफ़ंड किया जाएगा पैसा। तो क्या क्या पैसा रिफ़ंड किया जाएगा, जो U R O B C E W S हैं उनको 400 रुपये, यानी कि 500 रुपये उन्होंने फ़ी में डाला था, उनको 400 रुपये वापस हो जाएगा। लेकिन जो एस सी, एस टी और फिज़िकल हैंडीकैप और जो फीमेल है उनको पूरा पैसा रिफ़ंड हो जाएगा, यानी कि 250 रुपये पूरा का पूरा रिफ़ंड हो जाएगा। तो दोस्तों यही था आज का नोटिस। और हमारे नेक्स्ट वीडियो में टेक्नीशियन में कितने परीक्षा पास करना होगा, फुल डिटेल्स इसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी, क्या-क्या करना है, क्या-क्या डिटेल्स है, फुल सिलेबस, ठीक है। और हमारे आगे के भर्ती के अपडेट के लिए हमारे चैनल को अब भी सब्सक्राइब करें ताकि हम आप तक सारी वीडियो पहुंचा सकें। और जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आए तो आपके आपको नोटिफाई हो जाए। और दोस्तों हमारा एक और चैनल है वो प्रैक्टिस विथ ANP, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लें ताकि उसमें आपको एग्ज़ाम की सारी डिटेल्स उसमें प्रोवाइड करा दी जाए, सारी मतलब सिलेबस और सारी मटेरियल उसमें प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो दोस्तों हमारे इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों इसे और लोगों तक पहुंचाने का कृपा करें। Thank you दोस्तों।